पता है आज हम लोग कहाँ जा रहे हैं? आज हम लोग Flowershow जा रहे हैं, तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों हम लोग Flowershow में पहुंच जाते हैं और सबसे पहले हम लोग के सामने एक टेंट लाइक के स्ट्रक्चर में अंदर वैरायटी ऑफ फ्रूट्स रखी रहती है, ब्रोकली रहती है और एक ये आप देख रहे हैं एकदम अलग तरह का कोई फल रहता है। और यहाँ पे बेर रहती है, ये स्टार फ्रूट रहता है, नींबू रहता है और वहाँ पे ऐसी ऐसी चीज़ें रहती हैं, मतलब आप सोच नहीं सकते कि Flowershow में क्या-क्या भी हो सकता है। यहाँ पपीते की वैरायटी रहती है, आप देख सकते हैं तीन वैरायटी है और वहाँ ड्रैगन फ्रूट के पौधे के साथ फल रहता है और कच्चे केले। और ये सब जेल्स हैं, ये सब खाने के लिए, और अमरूद का जेल रहता है और भी सॉस रहता है, केचप रहता है और वैरायटी ऑफ पिकल्स, अचार इतने सारे रहते हैं। मैं जानता हूँ ये वीडियो लंबी होने वाली है, फिर भी आप इसको एंड तक देखते रहिए। मैं आपको इतनी सारी चीज़ें दिखाऊंगा। Flowershow में इतने वैरायटी ऑफ फ्लावर रहते हैं, आप देख के हैरान हो जाएंगे। और यहाँ पे तो सब इस टेंट में पिकल रहती है, बहुत सारी जेली, और यहाँ पे आंवले का जूस रहता है और भी दूसरी चीज़ें ये आप देख रहे हैं। ये सब जेलीज हैं, केचप हैं और यहाँ पे इनको अवार्ड भी दिया जाता है। प्रथम, इनमें से कई चीज़ें प्रथम आती हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और एक होता है ठीक ठाक में से। और ये देखिए दोस्तों, एकदम डिफरेंट तरह का डोनट ये देख सकते हैं आप, और इसके ऊपर चेहरा बनाया था आप। और यहाँ पे देख सकते हैं कितनी सारी, मतलब इन लोगों ने कितना बढ़िया बनाया था, खाने की चीज़ों से कितनी अच्छी चीज़ें इन लोगों ने क्रिएट की थी। वहाँ पे आप देख सकते हैं पपीता रखा है, उस पर कितने ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं। और जब हम लोग जाते हैं ना तो वो दोपहर का टाइम रहता है, तो थोड़ी बहुत वीडियो ब्लर हो जाती है, पर आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे बंस रहते हैं और ये देखिए केक, बिस्किट्स, और यहाँ पे सब जगह सब्जियाँ ही सब्जियाँ, आलू की वैरायटी, गोभी की और पत्ता गोभी की। यहाँ देख सकते हैं सैलेड्स रहते हैं, आप देखें ना अभी पर्पल कलर की। और यहाँ पे मटर की कितनी सारी वैरायटी, और ये सेम की ऐसी ऐसी वैरायटी रहती है जिसको मैंने भी कभी नहीं देखा था और आपने भी मेरे हिसाब से कभी नहीं देखा होगा। और ये देख सकते हैं आप दूसरी सब्जियाँ भी, और यहाँ गाजर की अलग-अलग वैरायटी है और कुछ तो हम लोग के घरों में ही मिल जाती हैं। और टमाटर ये देखिए आप देख सकते हैं।
और मूली। अब यहाँ पे ब्रोकली और गोभी भी रहती है, वो सब में भी बहुत सारी प्रथम आई रहती हैं। ये देखिए यहाँ पे कुछ और गोभियाँ हैं। और ये देख लीजिए आप, यहाँ पे ये पता नहीं कुछ एकदम अलग सा ही कुछ रहता है, वहाँ नाम भी नहीं उतना दिया रहता है। ये आलू की कुछ वैरायटीज़ हैं। और ये देखिए कितना अच्छा पहाड़ बनाया है इन लोगों ने यहाँ। और बैगन रखे हैं, ये देखिए पत्ता गोभी और दूसरी कुछ सब्जियाँ रहती हैं यहाँ पे। इस साइड भी सेम सब्जियाँ रहती हैं, बस थोड़ा अमाउंट में कमी आ जाती है। बाकी जो ये बनाया है ये बहुत ही अच्छा बनाया था जिसने भी बनाया है। और कई लोग तो ऐसा कह रहे थे अभी ये सब फेंका जाएगा, उससे अच्छा इसको हम लोग घर ले चलते हैं, इसका पुलाव बना के खा लिया जाएगा। पर जो इन्होंने बनाया है कोई देने को तैयार नहीं होगा। और यहाँ पे ये देख लीजिए आंवला और दूसरे अमरूद, यहाँ पे भी थोड़ा बहुत कम रहता है फिर भी। ये देखिए पपीते और कुछ सिट्रस फ्रूट रहते हैं जो फ्लेवर में बहुत मीठे होते हैं। कई ठो सिट्रस फ्रूट जैसे ऑरेंजी को ले लीजिए, वो बहुत मीठा होता है। और ये देखिए एकदम ये जो पपीता आप देख रहे हैं ये पेड़ पे पके पपीते हैं। और यहाँ पे फ्लावर्स की शुरुआत हो जाती है। यहाँ पे फ्लावर्स को तोड़ तोड़ के एक डब्बे में रखा गया था और कई फूलों के नीचे पानी डाल दिया गया था ताकि वो ज़्यादा दिन तक ज़िंदा रह सके। और नीचे और बहुत सारे फ्लावर्स, ये देखिए डहेलिया के यहाँ पे इतने सारे कलर्स हैं, इतने सारे और इतने ब्यूटीफुल कलर्स रहते हैं वहाँ पे डहेलिया के। आप खुद ही देख सकते हैं, red, yellow, dark red, orange और भी मल्टी कलर्स में इतने सारे रहते हैं। और नीचे भी कुछ फूल रखे रहते हैं। और ये वाले का कलर जो था आप खुद ही देख रहे हैं कितना बढ़िया कलर है, एकदम जैसे लिपस्टिक का कलर होता है ना डार्क रेड में, एकदम वैसे ही कलर के फ्लावर्स हैं यहाँ पे। और यहाँ आप देख रहे होंगे उनको दिया गया है कि प्रथम है। और कई मतलब बहुत सारे वहाँ पे ऐसे फूल थे जिनका नाम भी मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसको सारे फूलों के नाम मालूम हो। अगर कोई ऐसा है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि अगर आपको इन सब के नाम मालूम है। यहाँ पे और देख सकते हैं आप दूसरे फूल पिटूनिया, पिटूनिया के भी यहाँ पे बहुत सारे कलर्स थे। और इस टाइम हम, और हाँ ये देखें ये मटर के फूल थे।
और यहाँ पे बटरफ्लाई फ्लावर्स के बहुत सारे अलग-अलग कलर के, और ये इसको सैंड फ्लावर करके इसका नाम आता है क्योंकि ये जब सूख जाता है ना उसके बाद भी इसकी जो कलर होता है, इसका जो पंखुड़ियों का कलर होता है वो बना रहता है। बाकी जो दूसरे फूल होते हैं ना वो सूख जाते हैं तो उनकी पेटल्स का कलर चेंज हो जाता है, पर नहीं, वहाँ पे ये जो फूल देखा आपने ये वाला, ये सूख चुका है, ये कई दिन का है, फिर भी इसमें कलर है। और जो मेरे को एक टाइप के फ्लावर पसंद आते हैं जो छोटे-छोटे होते हैं और बहुत सारे गमले में भरे होते हैं, उस तरह के फूल मुझे बहुत पसंद रहते हैं क्योंकि उनको देखो तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे भी डॉग फ्लावर्स रहते हैं और दूसरे फूल। और यहाँ पे मैरी गोल्ड के कितने सारे आप देख सकते हैं डिफरेंट कलर और एकदम अलग वैरायटी के। और ये जो ये वाले फूल हैं, आप लोगों ने ये वाले फूल कई घरों में देखे होंगे क्योंकि ये फूल कॉमनली दिख जाते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे जो भी फूल थे सारे मोस्टली विंटर्स के थे क्योंकि विंटर चल ही रहा है तो सारे विंटर्स के थे। और वहाँ पे कैक्टस और सेकुलेंट और बोनसाई के भी अलग-अलग पौधे थे। और फिर हम लोग फाइनली रोजेस के सेक्शन में आ गए। वहाँ पे इतने सारे रोज़ थे और इतनी वैरायटी, इतने कलर्स थे वहाँ पे रोज़ेस के। आपको छोटे से लेकर बड़ा रोज़ और इंग्लिश रोज़ और भी टाइगर रोज़ भी थे वहाँ पे, और अलग-अलग तरह के जो आपने कभी नहीं देखे होंगे, इतने सारे रोज़ थे वहाँ पे। आप देखते रहिए, आप अपने आप समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और ये देखिए यहाँ पे ये, ये सब बहुत मतलब दो से तीन दिन के हो चुके थे ना, तो बहुत सारों का कलर जो था ना वो थोड़ा सा कम हो गया था और जो उनकी पेटल्स थी वो भी मुरझा गई थी। और यहाँ पे देख सकते हैं आप रेड कलर के हैं, पिंक कलर के हैं और जो येलो कलर के रहते हैं वो कितने सुंदर हैं, आप खुद ही देख सकते हैं, येलो और ये सब रेड कलर के। और हाँ, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वहाँ पे जो गेंदे के फूल थे उनमें बहुत फ्रेगरेंस था, पर जहाँ गुलाब है वहाँ पे कोई भी महक नहीं थी, किसी भी गुलाब में महक नहीं थी। उसका एक रीज़न ये हो सकता है कि ये कई दिन के हो चुके थे इसलिए। और एक ये जो अभी तक खुला भी नहीं था, ये वाला एकदम इसका कलर बहुत अच्छा था, क्रीम कलर का। और ये देखिए यहाँ पे प्लेट्स में भी रोजेस रखे गए थे कुछ थोड़े बहुत। और ये देखिए दूसरी चीज़ों से, पेड़ पौधों से क्या बनाया है इन लोगों ने, कितना अच्छा ज्वेलरी कितनी प्यारी इन लोगों ने बनाई थी। और ये देखिए फूलों से कितना अच्छा बनाया है इस, जिसने भी बनाया था बहुत अच्छा था। और ये देखिए बैगन, इतने छोटे-छोटे बैगन थे, उनको मतलब बड़ा होने से पहले ही तोड़ लिया था और उससे ये माला बना दी थी। तो आप देख ही रहे हैं कितने सुंदर माला बनाई थी इन लोगों ने वहाँ पे, और उसी के बीच में रख रख के इन लोगों को इनाम दिया था। और यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी थी ना, क्योंकि पब्लिक बहुत ज़्यादा हो जाती है तो लोग हिला देते हैं ये सब चीज़ें, तो उसकी वजह से ये सब ख़राब हो जाती हैं। बाकी कुछ चीज़ें तो एकदम सही थी। और यहाँ पे देखिए पत्थर डालकर और दूसरी चीज़ों से इन लोगों ने डेकोरेशन किया है। और फिर अब आप ये देखिए दोस्तों, कोकोनट से कितना बढ़िया क्राफ्ट किया था। और अब यहाँ पे आ जाते हैं, देखिए चींटी कछुए को अखरोट से बनाया है और दूसरों को कोकोनट से। मेरे को चींटी बहुत अच्छी लगी थी। और एक ये इसकी आंखें आप देख रहे हो और मूछें किस तरीके से इस आदमी ने बहुत अच्छा क्राफ्टिंग किया था। और फिर यहाँ पे अयोध्या, जय श्री राम और भी दूसरी चीज़ें बना रखी थी। ये देखिए रंगोली की तरह एकदम।
और यहाँ पे दूसरे फूलों से इन लोगों ने क्राफ्ट किया है और ये आम के पेड़ों से पिकॉक बनाया था। और यहाँ पे डेकोरेशन के लिए बहुत सारे फूल थे और ये सब ऐसे फूल है ना जो दो से तीन दिन में नहीं उतना सूखते हैं। और ये पाम की कुछ लीव्स थी वहाँ पे जिससे डेकोरेशन किया और पाम की लीव्स भी जल्दी सूखती भी नहीं है। और यहाँ Rose थे और ये देखिए और भी यहाँ स्नेक प्लांट और दूसरी दूसरी चीज़ों से इनको कप में लगा लगा के कितना अच्छा डेकोरेशन किया गया है। और यहाँ पे और भी दूसरी चीज़ों से घास फूस सीखे और वहाँ पे चिड़िया बैठा बैठा कर डेकोरेशन किया है। और ये देखिए गणेश जी की बहुत अच्छा क्राफ्ट किया था, वहाँ पे मोती लगाया, फ्लावर्स और दूसरी चीज़ें। और ये सैलेड से बनाया था और लिखा था salad is not a meal it's a style. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सुंदर गणेश जी को एक और जगह बनाया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। और वहाँ पे जो गेंदे के फूलों से बटरफ्लाई भी बनाई थी और वहाँ पे मतलब महक बहुत अच्छी थी गेंदे के फूलों की। और ये दो से तीन दिन में बनाए गए और इनमें नए नए लगाए जाते रहते हैं। और फिर यहाँ पे कैक्टस। और दोस्तों अगर आपको पता ना हो तो हमारे यहाँ जहाँ इतने सारे कैक्टस रखे थे, सिर्फ एक वैरायटी को छोड़ के हमारे यहाँ सारी थी। ये सब हमारे यहाँ है, ये भी रखा हुआ है छोटा सा, सिर्फ ये वाला नहीं है। ये वाला आप कह सकते हैं है भी और नहीं भी है, इसलिए क्योंकि हम लोग के पास एक ग्रीन कलर का एकदम सेम यही है, पर वाइट कलर का ये था तो हमारे यहाँ नहीं था। और सेकुलेंट्स बहुत सुंदर रखे थे यहाँ पे, को दिखाता हूँ मैं थोड़ा सा, ये देखें। और इनको अंदर थोड़ा बंद करके रखा था ताकि कोई इनको तोड़ के, क्योंकि ये सब कुछ ऐसे भी पौधे थे ना जिनको तोड़ के आप घर पे लगाएं तो लग जाते हैं, तो उससे बचाने के लिए वहाँ पे इस तरह जाली से इनको कवर किया गया था। और ये बात सही भी है क्योंकि लोग तोड़ कर ले जाते हैं घर पे और बहुत सारे लोगों का कुछ भी नहीं लग पाता है पौधा, तो उससे बेटर होता है कि जो लाया है आप उसकी नर्सरी में जाएं, वहाँ से ले लें, वो ज़्यादा बेटर हो जाता है, आपको एक पूरा पौधा मिलता है। और यहाँ पे नारंगी का एक पौधा था, वो भी खिला हुआ था, और नींबू का, चीकू का, और भी बहुत सारे बोनसाई की तरह इनको एकदम डेवलप किया गया है। और एक और ये सिट्रस फ्रूट, यहाँ पे सिट्रस फ्रूट इन लोगों ने गमले में आप देख सकते हैं सपोर्ट दिया हुआ था। और ये कैबेज जैसे कुछ पौधे थे वहाँ पे, इनको फर्स्ट प्राइज़ मिला हुआ था।
मज़ा आ रहा है। तो एक और बढ़िया सी चीज़ दिखाऊं।
ये कैबेज वाले थे और ये टमाटो वाले, ये चेरी टमाटो नहीं थे, जो कॉमन टमाटो होते हैं जो हम लोगों को घर में मिल जाते हैं वो थे। और यहाँ पे एक लंबे वाले बैगन थे और गोल वाले। और उसके बाद ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा टावर लाइक इन लोगों ने पहाड़ से कितना अच्छा बनाया है। ये येलो कलर का था, पर मुझे ये जो डार्क कलर वाला है ना, ये ज़्यादा बेटर लगा क्योंकि इसका कलर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि ये डार्क कलर के फ्लावर से बनाया था और बाहर लाइट कलर के फ्लावर्स थे और इनको ऊपर से छाँव भी दे रखी थी। और ये जो ये पहाड़ जैसा इन लोगों ने बनाया ना, मैं यहाँ पे कभी जाता रहता हूँ, तो ये साल में एक बार लगता है फेब में, तो ये तो पहाड़ हर साल बनाते हैं क्योंकि ये देखने में इतने सुंदर लगते हैं, आप खुद ही देख के अंदाज़ा लगा सकते हो। और वहाँ पे फाउंटेन भी था, ये देख रहे हैं आप लोग। और उसके बाद यहाँ पे दुकानें भी लगी हुई थी। और फिर वापस हम लोग फ्लावर्स देख सकते हैं, इतनी सारी वहाँ पे फ्लावर्स की वैरायटी थी, मतलब Dog flower इतने सारे थे और भी मैरीगोल्ड के थे और छोटे-छोटे बहुत सारे। और ये देखिए, आपने इसको हम लोगों के घर में तो ज़रूर देखा होगा। ये इसकी एक ख़ास बात अगर मैं आपको बताऊं तो ये पिटूनिया मैं की जो उसमें अगर आप नर्सरी में जाके मांगते हैं तो आपको नर्सरी वाला बताएगा कि सिर्फ इसमें दो से तीन फूल आते हैं और हम लोग के यहाँ टोटल पाँच फूल आए थे। दोस्तों पाँच फूल, जिस पौधे में एक या फिर दो आने होते हैं, हमारे यहाँ वहाँ पे पाँच फूल आए थे। और एक अमेजिंग बात और है कि एक कली और निकल ली है। और यहाँ पे Dog flower के भी बहुत सारे कलर थे और Dog flower की भी दो वैरायटी होती है। पहली वैरायटी तो ये हो गई जो ऊपर की तरफ बढ़ती है और दूसरी वैरायटी ये वाली जो गमले में चारों तरफ फैलती है। और Dog flower में भी आपको बहुत सारे कलर्स मिलते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं Dog flower कितने सारे थे और पूरे ग्रुप में थे। वो देख के ही बहुत अच्छा लगा कि कितनी अच्छी तरीके से इनको डेवलप किया गया था। इनके प्लांट्स में डेवलपमेंट बहुत अच्छी थी। और ये ब्लू डार्क कलर के फ्लावर्स थे।
और यहाँ पे वापस बहुत सारे गेंदे के फूल थे, वो मैंने आपको अंदर की साइड दिखाया था, वहाँ पे एक एक फूल लगाया था और यहाँ बाहर कितने सारे फूल लगाए थे। और ये जितनी भी वैरायटी थी ये वहाँ अंदर भी थी और ये बाहर भी है। बाहर लगाया हुआ है बस गमले में और उसको तोड़ के बस पानी में रखा गया है ताकि वो ज़्यादा दिन तक चल सके। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रथम, द्वितीय और दूसरे इनाम दिए गए थे। और यहाँ पे वापस डहेलिया के कुछ कलर्स थे, पिंक कलर के, रेड कलर के। और ये देखिए Butterfly फ्लावर्स, यहाँ पे भी Butterfly फ्लावर्स को देख के बहुत अच्छा लगा क्योंकि वो गमले में पूरे फैले हुए थे और उनको देख के मतलब दिल को बहुत अच्छा लगा क्योंकि इतने ब्यूटीफुल और ब्राइट कलर के फ्लावर्स थे। और ये लास्ट ईयर हम लोगों ने लगाया था और इसी तरह जैसा आप देख रहे हैं सेम टू सेम हमारे घर में भी आए थे फूल। और जैसा आप ये देख रहे हैं इनको भी प्राइस दे दिया गया है। पर कुछ लोग सोच रहे होंगे ना कि अरे इसमें उतने फूल तो है नहीं, पर फिर भी इनको प्रथम या फिर क्यों प्राइस दे रखा है। प्राइस इसलिए दे रखा है क्योंकि उनके साइड्स के बर्ड्स देख के दे दिया जाता है, या फिर पौधे में जो डेवलपमेंट हो रही है ना, क्योंकि वहाँ पे जो लोग रहते हैं वो लोग बहुत जानकार लोग रहते हैं, उनको मालूम रहता है कि अब ये पौधा कितना डेवलपमेंट कर सकता है और कौन सा पौधा अब ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। और ये जो आपने अभी फूल देखा, ये Dog flower का ही फूल था और उसकी कितनी अलग सी वैरायटी थी, एकदम छोटी-छोटी बहुत सारे थे। और ये एक और रेड कलर का फ्लावर था जिसको रस्सी से सपोर्ट किया गया था। और ये जो होता है ना पौधा, ये जब एक साथ फूलता है तो पूरा गमला ब्लू कलर का हो जाता है, इतने सारे फूल आते हैं इसमें, इसीलिए इसको प्राइस दे रखा था। और यहाँ पे और दूसरे फूल, ये आपको थोड़े से ग्रास टाइप के लग रहे होंगे क्योंकि इस तरह की बहुत सारी ग्रास होती है जो इसी तरह फूलती है, पर ये कोई घास वाला पौधा नहीं है। और ये वाला तो आप सभी ने देखा होगा अपने घरों में, क्योंकि ये घरों में आसानी से उग जाता है और बहुत सुंदर लगता है जब इस तरह एक साथ खिलता है। और इसकी बहुत सारी सीड्स आपको घर ही में मिल जाती होगी, क्योंकि जब ये एक साथ फूलता है तो इसमें बहुत सारी सीड्स आ जाती हैं। और इसमें इसकी पत्तियों की भी एक ख़ास बात है ना कि अगर आप इसकी पत्ती पे पानी डालेंगे तो पानी वापस गिर जाता है।
पानी इस पत्ती पे लगता नहीं है कभी भी, क्योंकि उस पर एक डिफरेंट टाइप की लेयर होती है, इस वजह से उस पर नहीं लगता कोई। और यहाँ पे बहुत सारे पिटूनिया थे और वहाँ पे जैसा आप देख सकते हैं कितने सारे पिटूनिया के पौधे थे और काफ़ी सारों को फर्स्ट का अवार्ड मिला हुआ था। और यहाँ पे दूसरे पौधे जिसका ये सब वहाँ पे लिखा रहता है, कुछ पौधों में लिखा रहता है कि ये सामान्य किस्म है या फिर कोई हाइब्रिड वाली है, ताकि क्योंकि कई बार देख के पता चल जाता है, पर कुछ पौधों को देखते हैं तो नहीं पता चल पाता है कि ये हाइब्रिड हैं या फिर कोई और तरह के पौधे। और ये एकदम वही सेम कलर रेड और वहाँ पे वाइट कलर भी था और यहाँ पिंक देख सकते हैं। और ये जो ये होते हैं और उसमें से एक और अंदर से फ्लावर बाहर आ जाता है, तो जब वो एक साथ जब बाहर आता है तो देखने में इतना सुंदर लगता है। और यहाँ पे जो ये फूल थे ये भी ग्रुप में इतने प्यारे लग रहे थे। और फिर यहाँ पे बहुत सारे मैरीगोल्ड कई जगहों पे लगा रखा था, आप देख सकते हैं। ये पहले तो कम कम थे और इस जगह पे तो भर के लगाया था जिसने भी। यहाँ पे जो एक दो वैरायटी है आप देख ही रहे हैं, एक जिसमें कम फूल है उसका साइज़ बड़ा है, जिसमें ज़्यादा फूल है उसका साइज़ कम है। और ये वाला जो है इसमें ज़्यादा बड़े फूल हैं तो इसमें फूलों का नंबर, नंबर ऑफ फ्लावर्स कम है। और यहाँ पे इस तरह का भी आपने मेरे घर पे देखा होगा, मैंने वीडियो डाली थी, छोटी सी वीडियो एक डाली थी। और इसके भी कलर वाइट कलर का होता है और ब्लैक लाइन वाला। और फिर यहाँ पे डहेलिया देख सकते हैं कितने बड़े साइज़ के डहेलिया थे। अगर आपको भी ऐसे डहेलिया करने हैं तो कोई बहुत टफ काम नहीं है, आपको बस साइड से आती जो छोटी-छोटी बर्ड्स होती हैं उनको हटा देना है। और ये सब फूल भी आपने हमारे यहाँ ज़रूर ही देखे होंगे क्योंकि इन सब की वीडियो मैंने डाली थी। और ये सब की भी वही खासियत है कि इसमें एक एक दो दो आता है, जो पहले मैंने आपको दिखाया उसकी बात कर रहा हूँ। और हमारे यहाँ पाँच पाँच छः छः फूल आया था। और ये भी आपने देखा है हमारे घर में। और वो उधर रेनेकुलस, रेनेकुलस का एक येलो कलर का भी हमारे यहाँ नया नया एकदम आया हुआ है, वो मैं आपको ज़रूर दिखा दूँगा उसके सूखने से पहले। यही जो एकदम येलो कलर का था उसी की बात कर रहा हूँ मैं। और यहाँ पे इस तरह के, जैसे मैंने आपको बताया पहले ही कि मुझे इस तरह के फूल बहुत अच्छे लगते हैं जिसमें छोटे-छोटे हों।
और इस पौधे को कौन नहीं जानता होगा। हम लोग के जो मैरिज फंक्शंस होते हैं वहाँ पे गाड़ियों पे और एंट्रेंस में लगे रहते हैं। और वहाँ पे कोलियस भी थे काफ़ी सारे, जो पहले भी एक Flowershow की वीडियो डाली थी उसमें भी कोलियस थे, तो वहाँ उसमें तो सिर्फ गुलदाउदी के ही थे, थोड़े कम थे। और ये भी एकदम वही सैंड फ्लावर जैसे दिख रहे हैं, पर ये दूसरी वैरायटी है, ये वो पौधा नहीं है जो मैंने अंदर साइड आपको दिखाया था, वो एकदम अलग था। पर दोनों का टेक्सचर और डिज़ाइन आपको देख सकते हैं एकदम सेम ही है यहाँ पे। और ये वहाँ पे परफॉर्मेंस हो रही थी इंडियन आर्मी की, जिसकी मैंने वीडियो डाली है। अगर आपने नहीं देखी है तो जल्दी से जाइए देख लीजिए। वहाँ पे इंडियन आर्मी आई हुई थी, दो जगह पे थी, दो वीडियो डाली है, दोनों को चाहिए और आप चेकआउट करिए। और बहुत अच्छा गा रहे थे और बजा रहे थे। और यहाँ पे दूसरे और बहुत ही सुंदर फूल, और अब ये देखिए येलो वाले फ्लावर्स। तो अगर ये।